Hello friends, आज मैं आपके साथ में बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस Chicken Curry ki recipe शेयर कर रही हूँ, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो अगर आप सीखना चाहते हैं तो वीडियो को आप पूरा एंड तक देखिएगा। तो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे आधा के जी चिकन लिया है। चिकन को अच्छे से वॉश कर लिया है मैंने और इस तरह से मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट किया है। आप अपने हिसाब से जैसे भी आपको पसंद होगा उस पीसेस में कट कर लें। और यहाँ पे मैंने आधा के जी चिकन लिया, अपने हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे कढ़ाई लूँगी, इसमें हम सरसों का ऑयल ऐड करेंगे। सरसों का ऑयल से नॉनवेज बहुत अच्छा बनता है, नहीं तो आप कोई भी ऑयल ऐड कर सकते हैं जो आप खाते होंगे, जो आपको पसंद होगा। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगी, उसके बाद इसमें हम खड़े मसाले ऐड कर लेंगे। तो एक जावित्री, तीन छोटी इलायची लिया है, तीन से चार लौंग, बड़ी इलायची, दालचीनी का टुकड़ा और दो तेज़पत्ता लिया है मैंने। सभी खड़े मसालों को हम ऑयल में डाल लेंगे और इसे हम हल्का सा क्रैकल कर लेंगे, इसका फ्लेवर ऑयल में आ जाएगा। उसके बाद इसमें हम प्याज शामिल करेंगे। तो कुछ सेकंड्स के लिए खड़े मसालों को भून लिया, उसके बाद इसमें प्याज ऐड कर लेंगे। तो प्याज यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ के स्लाइसेस में कटे हुए प्याज यूज़ कर रही हूँ मैं। इसे डाल लेंगे और इसे डाल करके अच्छे से भून लेंगे। प्याज को हमें तब तक पकाना है जब तक कि प्याज जो है वो सॉफ्ट नहीं हो जाए। तो आप देख सकते हैं थोड़ी देर में प्याज जो है वो हल्के से सॉफ्ट हुई है। तो अब इसमें हम अदरक लहसुन ऐड करेंगे। तो अदरक लहसुन का को हम यहाँ पे क्रश करके ऐड कर रहे हैं। आप चाहें तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। तो क्रश किया हुआ अदरक लहसुन का टेस्ट जो है वो ज़्यादा अच्छा आता है। साथ में तीन हरी मिर्च ऐड कर लेंगे। हरी मिर्च अपने हिसाब से ऐड कीजिएगा, मैं यहाँ पे तीन से चार यूज़ कर रही हूँ। और हरी मिर्च को डाल करके इसे अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से भून लिया थोड़ी देर के लिए। तो अब इसमें हम चिकन ऐड कर लेंगे। यहाँ पे देखिए आधा के जी चिकन लिया है मैंने, चिकन को अच्छे से वॉश कर लिया था, इसे ऐड कर लेंगे। तो चिकन जो है अपने हिसाब से कम ज़्यादा आप कर सकते हैं, मैं यहाँ पे आधा के जी यूज़ कर रही हूँ। इसे डाल करके हमें चिकन को तब तक भुनना है जब तक कि चिकन का जो मॉइस्चर रिलीज़ होगा वो ख़त्म नहीं हो जाएगा तब तक। तो चिकन को हम यहाँ पे हाई फ्लेम में भुनेंगे और तब तक भुनेंगे जब तक कि चिकन में जो है वो हल्की सी ब्राउन सी कलर ना आ जाए, तब तक इन्हें हमें भून लेना है। तो अब थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं चिकन जो है वो बहुत अच्छे से भुनने लगा है और इसका सारा मॉइस्चर जो है वो ख़त्म होने लग गया है और चिकन के ऊपर से हल्की सी गुलाबी सी कलर आ गई है, एक लेयर। तो अब यहाँ पे हम टमाटर ऐड कर लेंगे। तो टमाटर यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का लिया है, साथ में नमक ऐड कर लेंगे ताकि टमाटर जो है वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो टमाटर और नमक डाल करके इसे हम थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। तब तक भुनेंगे जब तक कि टमाटर जो है वो सॉफ्ट नहीं हो जाए। तो आप देख सकते हैं थोड़ी देर के लिए मैंने इसे भुना लगभग एक से दो मिनट के लिए और देखिए टमाटर बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो मसालों में मैंने सबसे पहले चिकन मसाला लिया है, एक पैकेट, एक छोटा पैकेट लिया है यानी कि एक टेबल स्पून। और इसमें ऐड कर लेंगे धनिया का पाउडर, साथ में ऐड कर लेंगे कश्मीरी लाल मिर्च और इसी के साथ में ऐड करेंगे हल्दी का पाउडर आधा चम्मच और इसी के साथ में ऐड करेंगे भुना हुआ जीरा का पाउडर एक चम्मच और सभी चीज़ों को डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम यहाँ पे मसाले डालते वक्त लो में रख लीजिएगा और लो फ्लेम में ही मसालों को ऐड करके उसके बाद गैस का फ्लेम मीडियम में कर देंगे और मीडियम फ्लेम में थोड़ी देर के लिए मसालों को भून लेंगे।
और यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ी देर के लिए मसालों को मैंने अच्छे से भून लिया है। अब इसमें हम पानी ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे आधा गिलास पानी ऐड करेंगे और पानी डाल करके हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे कवर करके हमें चिकन को अच्छे से पकाना है। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम में करके और मीडियम फ्लेम में ही हम इसे कवर कर देंगे और कवर करके हमें चिकन को तब तक पकाना है जब तक ये चिकन जो है वो अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाए। तो यहाँ पे लगभग सात से आठ मिनट हो चुकी है और आप देख सकते हैं अभी भी बहुत सारा पानी है इसमें। इसे अच्छे से भून लेंगे और चिकन जो है वो गलने में ज़्यादा वक्त नहीं लगती है, तो चिकन बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे इसे अच्छे से भून लेंगे और तब तक भुनेंगे जब तक ये जो पानी जो दिख रहा है ना वो सूख नहीं जाए। तो आप देख सकते हैं थोड़ी देर में मैंने इसे अच्छे से भून लिया है और ये पानी जो है वो बहुत अच्छे से सूख गई है और ये मसाले भी बहुत अच्छे से भुन गई है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है मसालों से। तो अब यहाँ पे हम पानी ऐड कर लेंगे ग्रेवी के लिए। तो ग्रेवी आप जितना रखना चाहते होंगे उसी के हिसाब से पानी ऐड कीजिएगा। यहाँ पे मैं आधा गिलास ऐड कर रही हूँ, तो पानी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें हरा धनिया ऐड कर लेंगे, साथ में ऐड कर लेंगे गरम मसाला। तो यहाँ पे आधा चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे हम कवर कर देंगे और मीडियम टू लो फ्लेम के बीच में इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए पका लेना है। तो यहाँ पे थोड़ी देर के बाद देखिए बहुत अच्छा कलर आया है और बहुत अच्छी सी उबाल आ गई है ग्रेवी में। तो इसे अच्छे से मिला लेते हैं, उसके बाद गैस को बंद कर लेंगे और इसे हम सर्व करेंगे। बहुत ही सिंपल और आसान सी रेसिपी है, तो बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत अलग अलग तरीके से आपने चिकन ट्राई किया होगा, आप इस तरह से एक बार ट्राई कीजिए, आपको और आपकी फैमिली को बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए गैस को बंद कर लिया है, अब इसे हम सर्व कर लेंगे। तो इसे आप बना करके रोटी, पराठे, पूरी या फिर पुलाव के साथ में सर्व कीजिए, बहुत ही अमेजिंग लगेगा आपको। बहुत आसान और सिंपल सी रेसिपी है। तो उम्मीद करते हैं आज की ये सुपर टेस्टी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी में। Bye bye and take care.